दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका आपका आपके फेवरेट चैनल मेथट्रिक्स में और अपने आज के सिम्मी में हम बात करें हैं तिर्भुज के केंद्रक के निर्देशांक यदि किसी तिर्भुज के शीरसों के निर्देशांक X1, Y1, X2, Y2 वे X3, Y3 हों तब तिर्भुज के केंद्रक के निर्देशांक तिरभुज के केंद्रक के दो निर्दे सांग होंगे एक X निर्दे सांग एक Y निर्दे सांग तिरभुज के केंद्रक का जो X निर्दे सांग होगा वो होगा X1 जामा X2 जामा X3 बटे 3 और Y निर्दे सांग जा होगा वो Y1 प्लस Y2 प्लस Y3 अपॉन 3 y निर्देसांग होगा y1 प्लस y2 प्लस y3 अपॉन 3 प्रसन दिया है किसी तिर्भुज के शीर्सों के निर्देसांग एक तिर्भुज है इसके शीर्सों के निर्देसांग 5 वे 2 दूसरे शीर्स के निर्देसांग 3 वा 4 तथा 7 वा 3 है इसके निर्देशांग साथ है, तीन है, इस तिर्भुझके केंदरक के निर्देशांग ज्याद करने हैं, तो तिर्भुझके केंदरक के निर्देशांग के लिए जो फॉर्मुला बता है, केंदरक के दो निर्देशांग होंगे, एकस निर्देशांग और एक य निर्देश बटे 3, यानि क्या हो जाएगा 5, इसका पहला जो X निर्दे सांग होगा, वो तो होगा 5, और दूसरा Y निर्दे सांग, Y1 प्लस Y2 प्लस Y3 अपन 3, Y1 की जगह यहाँ है, 2, प्लस Y2 की जगह है, 4, प्लस Y3 की जगह है, 3, और अपन 3, 2 प्लस 4 प्लस 3, 2 और 4, 6, 3, 9, बटे 3, कितना जाएगा, 3, तो दूसरा Y निर्दे सांग इसका आजाएगा, 3, तिर्भुज के जो केंद्रक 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 केंद्रसांग होगे, तिर्भुज केंद्रक केंद्रक केंद्रसांग होगे, तिर्भुज के केंद्रक केंद्रसांग वाला एक और प्रसन यहाँ दिय याद करो एक तिर्भुज दिया है देखिए शीर्षों के निर्देसांग 3 वे 5 दूसरे शीर्ष के निर्देसांग 6 वे y और तीसरे शीर्ष के निर्देसांग माइनस तीन वह चार है तता तिरभूज के केंदरक के निर्देशांग भी दिया है X वह चार तिरभूज के केंदरक के निर्देशांग X वह चार है तो X और Y यहाँ यह X दिया है और दूसरा निर्देशांग के के Y दिया है इनके मान गयात करने है तो तिर्वुज के जो केंद्रक के निर्देशांक के लिए सुत्र होता है X बराबर X1 प्लस X2 प्लस X3 अपोन 3 तो X निर्देशांक की जगह है यहाँ X ही दिया है और X1 की जगह दिया है 3 प्लस X2 की जगह दिया है 6 और X3 की जगह दिया है माइनस 3 3, बटे 3, इससे तो X का मान गयात होगा, कितना हो जाएगा, यह 3 पलस का है, यह माइनस का है, 3 कर जाएगा, और 6 को 3 से भाग देंगे, तो यह आ जाएगा, 2, दूसरा Y निर्देसांक की जगह है, यहाँ, 4 दिया है, किन रखे जो निर्देसांक होते हैं, X वर Y, तो Y से आँगे, बराबर Y1 पलस Y2 पलस Y3 अपोन 3, अब देखे, 3 यहाँ भाग में आए, बराबर से दर लाएगे, तो गुणा में आ जाएगा, और 3 चोग, 12 हो जाएगा, 5 और 4 को जोड़ेंगे, 9 पलस Y, 9 उदर पलस का, इदर आगे, माइनस का हो जाएगा, यानि कि Y का मान वह आजाएगा, Y बराबर 12 है, माइनस 9, और 12 में से 9 बटाएंगे, तो Y का मान आ जाएगा, आपका, 3X और Y का मान पूछे दे, यहाँ, X का मान आया है, 2 और Y का मान आया है, 3X का मान, 2 और Y का मान, 3 आया है, अगर आपको, किरभुज के शीरसों के निर्दे सांक ने देकर और किसी तिर्भुज की बुजाओं के मध्यविन्दों के निर्दे सांग दिया है तिर्भुज की बुजाओं के मध्यविन्दों के निर्दे सांग तीन मध्यविन्दों के निर्दे सांग दिया है और तब तिर्भुज की बुजाओं के मध्यविन्दों के निर्दे सांग तरट के निर्देशंग के निर्देशांग उन्यकों का निर्देशंग पहला एक्स निर्देशंग करें oh x1 plus x2 बटे 2, x1 plus x2 बटे 2, और y निर्देसांग होता है, y1 plus y2 बटे 2, यह मध्यविंदू के निर्देसांग का सुत्र है, तो यहां से मध्यविंदू का पहला निर्देसांग 3 है, यह होगा x1 जमा x2 बटे 2, यानि 3 बराबर x1 plus x2 बटे 2, और y निर्देसांग जो होगा, वो y1 प्लस y2 यानि y निर्देसांग यहां 2 है और y1 प्लस y2 बटे 2, देखिए 3 के गुड़ा में आ जाएगा 2 यानि x1 प्लस x2 का मान आ जाएगा 6, इसी तरह यहां y1 प्लस y2 का मान आ जाएगा 4, इसके बाद दूसरी भुजा के मध्य विन्नू का निर्देसांग दिया है x2, y2 तदा x3, y3 के मध्य विन्नू 5 वितीन है तो पहला x निर्देसांग 5 जो होगा x2 प्लस x3 यानि x2 प्लस x3 बटे 2 और दूसरा y निर्देसांग जो होगा वो y2 प्लस y3 y2 प्लस y3 बटे 2 तो ये 2 इसके गुणा में आजाएगा यानि x2 प्लस x3 हो जाएगा कितना 5 दूनी 10 x2 प्लस x3 का मान 10 आजाएगा इसी परकार यहाँ y2 प्लस y3 का मान आजाएगा y2 प्लस y3 आजाएगा 6 फिर तीसरी पुजा के मध्य विन्नू के निर्देसांग 4 वै एक है यानि पहला x निर्देसांग ये जो होगा 4 x1 जावा x3 बटे 2 होगा 4 बराबर x1 प्लस x3 बटे 2 और दूसरा y निर्देसांग होगा y1 प्लस y3 यानि y1 प्लस y3 बटे 2 2 इसकी गुणा में आजाएगा x1 प्लस x3 बराबर हो जाएगा 4 दूने 8 और यहाँ से y1 प्लस y3 ये हो जाएगा 2 एक हम 2 अगर आप इसको और इसको जोडेंगे x1 और 1 x1 ही है 2 x1 हो जाएगे 2 x2 हो जाएगे 2 x3 हो जाएगे तो 2 कोमन आ जाएगा x1 जमा x2 जमा x3 यानि 2 x1 थे 2 x2 थे 2 x3 थे 2 कोमन ले लिया और जोडेंगे इनको 6 और 10 16 और 8 24 तो यहाँ से 2 इसके भाग में आ जाएगा x1 प्लस x2 प्लस x3 बराबर आ जाएगा 2 भाग में आ जाएगा 24 को 2 से भाग देंगे या आ जाएगा 12 इसी प्रकार इन तीनों को गर जोडेंगे इसको इसको और इसको y1 और y1 2 y1 हो जाएगे y2 और y2 2 y2 हो जाएगे और 2 ही हो जाएगे y3 तो 2 तो को मना जाएगा y1 प्लस y2 प्लस y3 और इनको जोडेंगे 4 और 6 10 और 2 12 अब दो भाग में जाएगा तो y1 प्लस y2 प्लस y3 बराबर कितना जाएगा 6 और तिर भुझके केंदरक के निर्दे सांग यहां से देखिए सुप्रदिया है x बराबर x1 जमा x2 जमा x3 बटे 3 तो x1 जमा x2 जमा x3 का माना है 12 और 12 बटे 3 करेंगे तो यह निर्दे सांग तो आ जाएगा 4 फिर दूसरा y निर्दे सांग निकालना है वो होता है y1 प्लस y2 प्लस y3 बटे 3 अगर सीर्सों के निर्दे सांग x1 y1 x2 y2 और x3 y3 हो तो y निर्दे सांग आता है y1 प्लस y2 प्लस y3 बटे 3 और y1 प्लस y2 प्लसवाइ थीका माना आई चे चे वट्टे दिन यानिके दो हो जाएगा यानि केन रंगे निर्दे सांथ आएगे इसके चार दो यह तिरी खुच केन रंखे निर्दे सांथ होंगे दोस्तों हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमारे इस वीडियो को लाइक कीजे दोस्तों के साथ सेयर कीजे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल मैट ट्रिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजे